शोभा का शेयर पहली तिमाही में ऑपरेटिंग मार्जिन से तीन परसेंट लुढ़का। Sobha ltd ने क्यू एक मुनाफे में एक सौ पैंसठ प्रतिशत की वृद्धि के साथ मुनाफा बारह दशमलव शून्य पाँच करोड़ रुपए दर्ज किया। ऑपरेटिंग मार्जिन के बावजूद कंपनी ने अन्य आय और टॉपलाइन वृद्धि के कारण मुनाफे में बढ़त हासिल की। शोभा का कंसोलिडेटेड रेवेन्यू भी जून तिमाही में साठ दशमलव आठ प्रतिशत बढ़कर नौ सौ सात दशमलव नौ करोड़ रुपए हो गया। Sobha shares price real estate developer Sobha limited Sobha Ltd द्वारा जून में समाप्त तिमाही के लिए ऑपरेटिंग मार्जिन बेसिस पॉइंट्स की गिरावट की रिपोर्ट के बाद के शेयर आठ अगस्त को लगभग तीन प्रतिशत की गिरावट के साथ खुले। ऑपरेटिंग मार्जिन के बावजूद कंपनी ने अन्य आय और टॉपलाइन वृद्धि के कारण क्यू एक मुनाफे में एक सौ पैंसठ प्रतिशत की वृद्धि के साथ मुनाफा बारह दशमलव शून्य पाँच करोड़ रुपए दर्ज किया। शोभा का ऑपरेशंस से कंसोलिडेटेड रेवेन्यू भी जून तिमाही में साठ दशमलव आठ प्रतिशत बढ़कर नौ सौ सात दशमलव नौ करोड़ रुपए हो गया। तिमाही के लिए एबिटडा पिछले साल के आठ सौ बीस करोड़ रुपए के मुकाबले नौ सौ सड़सठ करोड़ रुपए रहा, लेकिन एबिटडा मार्जिन क्यू एक एफ वाई तेईस में चौदह दशमलव तीन प्रतिशत से घटकर इस बार दस दशमलव तीन प्रतिशत हो गई। शोभा ने लगातार पांचवीं तिमाही में रिकॉर्ड हाई बुकिंग दर्ज की, जिसमें प्रीसेल्स में सालाना अट्ठाईस प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई। सुबह दस बजकर सैंतीस मिनट बजे तक शेयर पाँच सौ चौरासी दशमलव एक शून्य रुपये पर कारोबार कर रहे थे, जो कल के बंद से लगभग तीन प्रतिशत नीचे का स्तर है। उस समय शेयर का वॉल्यूम तीन सौ चौवन पाँच सौ बारह रहा, जो बीस दिन के औसत सात सौ सड़सठ एक सौ पचास से कम था। चौदह राज्यों और सत्ताईस शहरों में कंपनी के प्रोजेक्ट्स। बेंगलुरु स्थित शोभा आवासीय और रिटेल रियल एस्टेट, संस्थागत और वाणिज्यिक अनुबंध और विनिर्माण और फर्नीचर और फर्निशिंग रिटेल सेक्टर में कारोबार करती है। कंपनी ने अब तक चौदह राज्यों के सत्ताईस भारतीय शहरों में लगभग एक हज़ार तीन सौ करोड़ वर्ग फुट क्षेत्र एक सौ तीस मिलियन स्क्वायर फीट के प्रोजेक्ट्स पूरे कर लिए हैं। फरवरी दो हज़ार तेईस में कंपनी ने हैदराबाद में अपनी उपस्थिति का विस्तार करने की योजना की घोषणा की थी, जिससे रियल एस्टेट प्रोजेक्ट्स वाले शहरों की कुल संख्या बारह और कॉन्ट्रेक्चुअल प्रोजेक्ट्स की संख्या छब्बीस हो गई। दो हज़ार बाईस में IT और ईडी का पड़ा था छापा। जून में शोभा डेवलपर्स के मुख्य कार्यालय और अन्य संबंधित कार्यालयों पर आयकर अधिकारियों इनकम टैक्स ऑफिशियल्स ने छापा मारा था। दिसंबर दो हज़ार बाईस में प्रवर्तन निदेशालय एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट एड ने धन शोधन निवारण अधिनियम दो हज़ार दो prevention of money laundering act दो हज़ार दो के तहत कंपनी के खिलाफ दो सौ दो करोड़ रुपए की प्रोविजन कुर्की की।